आप सब उमीद है आप सब अच्छे होंगे चलिए आज बनाते हैं चेट पटा चिकन बहुत ही टेस्टी बन कर तयार होता है उसके लिए एक किलो चिकन लिया है हमने चिकन को पूरा लिया चिकन और इसमें कलेजी सुधा तो इसे हमने एक बॉल में डाल देंगे दो करके और तेस्ट के रिकोर्डिंग नमक और धेर सारा कटा हुआ धनिया पत्त डाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें आधा नीबू करस निचोड़ कर डाल देंगे कि इसे भी अच्छे से हां से मिक्स कर देंगे और इसे ढख करके हम दस मिनट के लिए रख देंगे अच्छे से मैगनेट हो जाएं तस मिनट हो गया है हमने गैस पर भगोना चड़ा दिया इसमें तीम बड़े चंब सर्जों का आयल डाला है आयल हमारा गरम हो गया इसमें खड़े मसाले डालेंगे मसाला हमारा अच्छे चटकने लगा है गरम मसाला इसमें हम बार एक कटा हुआ दो बड़ी प्याज है और एक इंच का टुकड़ा अध्रग है इसे हमें कट्ड़ कर लिए अध्रग को पहले अध्रग डालेंगे प्याज और हरीमिच दाल देंगे तक प्याज ब्राउन होने तक फ्राइ निंड़ा अध्रग कर लेंगे तो जब तक हमारा यह प्याज से ग्वाल्डेन ब्राउन हो रहा है तब तक मसाले निकाल ले रहे हैं तो यह देखिए फ्रेंट्स हमने धनिया पाउडर लिया है चार चम्मच और एक चम्मच लालमिश पाउडर आधा चम्मच गरम मसाला आधा चम्मच हल्दी पाउडर तो इधर देखिए हमारा प्याज अच्छे से गोल्डेन प्राउन हो गया है तो अब इसमें चिकन डाल देंगे मैंगनेट किया हुआ अच्छे से हम लोग चलाते रहेंगे अच्छे से ती इसे भूनना है मैं आदा चम्मच अमने नमक aletा लाएं तो नमक थोड़ा कि इस अच्छे से चलाते हुए बढ़िया सा भून लेंगे चिकन को तो यह देखिए प्रिंट्स च्छे से साथ मिनट तक हमने अच्छे से इसको भूना है बंद करके पकने दिया है इस लो आच भी पिर इसे हमने ठककर हटा करके इस बूनाई करेंगे तो यह देखिए हमारा पानी आदा सूप गया है पूरा तो इसमें हम डाल देंगे जो मसाले निकाल कर रखेते प्लेट में इस अच्छे चलाते हुए बढ़िया सा भूनेंगे ताकि मसाला चिकन अच्छे से भून जाए साथ में एक बाइफ्रेंड इस तरह के बना कर देखिए बहुत ही टेस्टी बहुत ही चट्पटा मज़ेदार बनकर तयार होता है चिकन तो यह देखिए मसाला बहुत ही अच्छे से भून गया है भाइच मिनट तक मसाले को अच्छे से पूनना है और अब इसमें पानी डालेंखे था और यह दिकी से सालर क्यार है ॔र इससे ठहक करके था से में 10 मिनट तक पकायाestruct करते के बाद हम डाटा दिया अब इसमें बारी कटा हरे धनिया डाल देंगे अब इसको हम और ज्यादा चैट पटा बनाने के लिए इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे तो बेहतरीर हमारा बन गया है अब इसमें हमने आदा चम्माच चाट मसाला डाल देंगे ऊपर से अब आदे चमच लालेमिंच पर Soup अगर आप ज्यादा तीखा खाते हैं तो उपर से लालेमिंच पांड़ डाल सकते हैं लगे ओला जाल देंगे अरणिख शावता थम यह वे सब्सक्रम मसाल हं भूए और इसवील स्गुटह्ट है मिaimer कर देंगे लिए तो हमारा ये चटपटा चटकारेदार चिकन पूर्मा बनकर तयार है आप भी इस तरह से बना सकते हैं बहुत ही टेस्टी बहुत ही मज़े का तयार होता है और खाने के बाद आप कहेंगे हाँ क्या चटपटा चिकन बना है तो में देफरेंट्स हमारा ये लजीज बहतरीन चटपटा चटकारेदार चिकन पसंद आया होगा अगर पसंद आएगा तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो फिर मिलेगे मज़ेदार रेसिपिक हैसा तक अब ये अजिए लौफ आफिज वामियाद रखेगा अब तक लिया आफिज वामियाद रखेगा